So what factors influence children's health? Health is a complex state determined by ongoing interactions between an individual's genetic makeup and everyday environmental factors. So ये बहुत कॉम्प्लेक्स है हेल्थ का कॉन्सेप्ट। देखिए, ऐसा नहीं कि जैसे हमने किसी फूड को कंट्रोल कर लिया, हमने उनकी मूवमेंट को कंट्रोल कर लिया, उनके प्लेइंग एरियाज़ को कंट्रोल कर लिया तो हम उनको हेल्दी बना सकते हैं। हेल्थ पर बहुत सी चीज़ें चीज़ें असरअंदाज होती हैं, जिनमें ख़ास तौर पर हेरिडिटी। कुछ जो जीन्स हैं वो पहले से ही तयशुदा हैं कि बच्चे की हाइट कितनी होगी, वेट कितना होगा, उसका मेटाबॉलिज्म कितना होगा, और ये कि फिर उसके अंदर मुख्तलिफ जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनकी कंजम्पशन कैसी होगी। मसलन कई ऐसे लोग हैं जिनके यहाँ कैल्शियम मैग्नीशियम की अब्जॉर्प्शन जो है वो दूसरों के मुकाबले में कम होती है और कईयों की हेल्दी होती है। ये कुछ एरियाज़ पे भी डिपेंड करता है। कुछ ऐसे जीन्स जैसे हमारे इलाके में गिलगित में रहने वाले अफराद जो हैं, चूँकि वो ऊंचाइयों पे रहते हैं तो वहाँ ऑक्सीजन उनको कम मिलती है, तो उनके यहाँ वो ज़्यादा एनवायरनमेंट ऐसा है कि उनको ज़्यादा प्रोड्यूस करनी पड़ती, मेहनत करनी पड़ती है उनकी बॉडीज़ को, तो वो ज़्यादा चीज़ें जनरेट करते हैं। अब बिल्कुल इसी तरह अगर आप किसी बच्चे को कोई इस तरह के माहौल में पैदा होता है जहाँ उसको कोई फ़िज़िकल एग्जर्शन ही नहीं करनी पड़ती या कोई इस तरह की चीज़ें हैं, तो वो ज़ाहिर है उसकी बॉडी उसको रिएक्ट नहीं करेगी और वो मामूल के मुताबिक उस तरह से चीज़ें पैदा नहीं कर सकती। लेकिन जो हम बात कर रहे हैं कि जेनेटिक्स जो हैं, जो चीज़ें वो तय करती हैं, फिर एनवायरनमेंट उसके अंदर एक बड़ा रोल जो है वो प्ले करता है। अब एनवायरनमेंट में जैसे मैंने अर्ज़ किया कि सिर्फ मौसम ही अपना रोल अदा नहीं करता, वो मैदानी इलाका है, वो पहाड़ी इलाका है, और फिर ये कि क्या आप शहर से दूर हैं जहाँ पे कम पॉल्यूटेड एयर है, या बहुत ज़्यादा अर्बनाइजेशन के एरियाज़ में हैं, या आप नेचर के करीब हैं या नेचर के दूर हैं, रोज़मर्रा आपका किन चीज़ों से वास्ता पड़ता है, क्या आपने शुरू से ही सिंथेटिक फूड शुरू की हुई है, जैसे बहुत से पॉश एरियाज़ या डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं जिनके अंदर बंद डब्बों की खुराकें इस्तेमाल होती हैं, तो वो बिल्कुल एक अलग सिनेरियो हो जाता है। और एक जगह ऐसा है कि जहाँ बच्चों को खालिस दूध भी मिल सकता है, खालिस सब्जियाँ मिलती हैं, वहाँ पे उनको आम इस तरह की ग़िज़ाएँ मिलती हैं जिसमें कम से कम इंटरवेंशन है, तो ज़ाहिर है वहाँ सेहत के मयार का फ़र्क तो पड़ेगा। फिर जैसे हमने अर्ज़ किया, एनवायरनमेंट सिर्फ इसी बात पे मुनहसर नहीं है कि आपका एरिया क्या है या आपकी हवा कैसी है या आपको ग़िज़ा कैसी मिल रही है। हैरत अंगेज़ तौर पर जो आपके इर्द गिर्द रहने वाले लोग हैं उनके रवैये भी आपकी सेहत के ऊपर असरअंदाज होते हैं। आने वाले असबाक में हम ज़िक्र करेंगे कि किस तरह जज्बाती और मुआशरती तौर पर भी बच्चों की सेहत को फ़र्क लगता है, उनके ऊपर असरअंदाज होती हैं ये चीज़ें कि इर्द गिर्द के लोगों का रवैया कैसा है, क्या वो सिक्योरिटी फ़ील करते हैं।
क्या वो अपने आप को महफूज ख्याल करते हैं या वो अपने आप को किसी से करीब महसूस करते हैं। तो आप जहाँ कहीं होंगे, अभी आप जो तस्वीर में देख रहे हैं, अगर आपको एक बिल्कुल नेचुरल एनवायरनमेंट मिलता है जहाँ आपको हर तरह के खेल के मौक़े हैं और आप फ्री प्ले कर सकते हैं, आपको आज़ादी है और फिर कुछ आपके इर्द गिर्द सर्वेलेंस भी मौजूद है कि कोई बड़ा आपके गिर्द मौजूद है जो आपका ख्याल रख रहा है, तो ऐसी सूरत में बच्चे बड़े आज़ाद आज़ादाना पलते हैं और फिर उनको अपनी मर्ज़ी जब वो इस्तेमाल करते हैं तो उनकी सारी जो कॉग्निटिव, सोशल, इमोशनल पोटेंशियल्स हैं, सलाहियतें हैं जो उनकी, वो सामने आती हैं और पूरी एक शख्सियत की होलिस्टिक डेवलपमेंट होती है। तो ये बात हम ख़ास तौर पे हमारे असातिज़ा को ज़हन में रखनी चाहिए कि हम सबसे पहले बच्चों की हेरिडिटी का तअय्युन करेंगे कि वो शुरू में किस तरह के जीन्स लेकर आए हैं, मतलब कोई बीमारी उनके ख़ानदान में तो नहीं, और ये कि उनकी हाइट और वेट क्या मुतवाज़न है, और फिर फिर उसके बाद अगली कोशिश होगी कि उनको अच्छा एक एनवायरनमेंट दिया जाए जो महफूज हो, जो कंफर्टेबल हो, जो सपोर्टिंग हो। और आखिर में हम देखेंगे कि उनकी बाकी जो इनटेक्स हैं, यानी फूड हैबिट्स हैं, या इसके अलावा वो किस किस्म के खेल खेल रहे हैं, ये चीज़ें भी उनकी सेहत पे असरअंदाज होती हैं। अगर बच्चे आठ से सात घंटे सिर्फ टेक्नोलॉजी या स्क्रीन के सामने बैठे रहेंगे तो भी उनकी सेहत की जो हालत है वो नॉर्मल नहीं होगी, क्योंकि ज़ाहिर है उनके पट्ठे मूव ही नहीं करेंगे तो वो उस तरह से पनप ही नहीं सकते, उनकी ग्रोथ नहीं हो सकती। तो हमने सारे फैक्टर्स को आ, समझना है। इसके बावजूद भी चूँकि हेल्थ हम कह रहे हैं कि कॉम्प्लेक्स फिनोमेना है, तो ज़रूरी नहीं कि ये सारी चीज़ों के बावजूद भी एक आइडियल हेल्थ को आप पा सकें। हाँ, इसके लिए हम मुकम्मल तौर पर कोशिश ज़रूर कर सकते हैं।